हेलो दोस्तों, welcome to my channel gardening with Chinu Minu. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि विंटर के जितने भी जो हमारा प्लांट होता है उसके लिए एक बेस्ट potting mix हम किस तरीके से बनाएं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए फ्रेंड। तो potting mix बनाने के लिए फ्रेंड हमने लिया हुआ है 60% जो pure organically rich garden soil और उसमें हम मिला रहे हैं कुछ 20% इस तरीके से जो मोटी वाली रिवर्स सैंड आता है मिला लिए हैं। उसके बाद हम इस पर मिलाएंगे फ्रेंड 20% के करीब जो काउडंग कंपोस्ट या आप वर्मी कंपोस्ट भी मिला सकते हो या कोई भी ऑर्गेनिक मैनर भी आप मिला सकते हो। तो फ्रेंड इस तरीके से मिलाने के बाद आप इसमें मिलाओगे जो सिंगल सुपर फॉस्फेट। अगर आप 100 किलो की मिक्सचर बना रहे हो तो हाफ किलो उसमें सिंगल सुपर फॉस्फेट आप मिला लीजिए। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है और मिट्टी को भुरभुरा बनाता है, मिट्टी को हल्का रखता है और बहुत ही अच्छे से प्लांट इसमें डेवलप करता है। तो इस तरीके से सारे इंग्रेडिएंट मिलाने के बाद आप इसे अच्छे तरीके से इस सॉइल मिक्सचर को मिक्स कर लीजिए, एक दूसरे के साथ ही अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्रेंड ये मिलाने से होता क्या है फ्रेंड, इस तरीके का सॉइल मिक्सचर बनाने के बाद आप तुरंत प्लांट में यूज मत कीजिए। तुरंत अगर प्लांट में यूज कर दोगे, इसमें रिपोर्ट कर लोगे प्लांट, तो प्लांट आपका सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो इसे आप स्टोर करके रख लीजिए। इस तरीके का जो गमला आपने प्रिपेयर किया हुआ है उस तरीके का गमले में कुछ इस तरीके का जो टुकड़ा आता है, गमले का टुकड़ा देके ड्रेनेज होल में उसे स्टोर करके आप रख लीजिए। कुछ थ्री वीक्स के लिए आपको स्टोर करके रखना पड़ेगा और हर वीक में एक बार आप इसमें वाटरिंग करोगे। ज़्यादा वाटरिंग आपको हर दिन वाटरिंग करना ज़रूरी नहीं है, आप इसको वीकली वंस और फुल वाटरिंग आपको करना है। फ्रेंड्स हमने सारे गमले को इस तरीके से जो potting mix करके भर लिया है। अब इसे हम वीकली वंस वाटरिंग करेंगे और इसे पूरे धूप में हम छोड़ देंगे। तो इस तरीके का potting mix बनाने का फ़ायदा ये होता है फ्रेंड, इसमें जो गोबर की खाद और हमने जो गार्डन सॉइल मिला हुआ है उसमें कुछ बैक्टीरिया होते हैं फ्रेंड, वो अच्छे से ये सारे इंग्रेडिएंट को मिला लेते हैं और डिकम्पोज कर लेते हैं। जैसे कि जो नया प्लांट आएगा उसका रूट डेवलप अच्छे से होगा और प्लांट अच्छे से बढ़ेगा फ्रेंड। तो आपको अगर ये वीडियो फ्रेंड अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड। और आप भी इस तरीके से समय से पहले potting mix बना के रख लीजिए। बहुत।